नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास ubon कंपनी का कोई सा भी earbuds हैं, अभी तो मेरे हाथ में है BT 250 airshark 4.0, ठीक है, तो यहाँ पे आप इसको कनेक्ट कैसे कर सकते हैं अपने डिवाइस के साथ। तो यहाँ पे फ़िलहाल मेरे फ़ोन से ये कनेक्टेड नहीं है और यहाँ पे मैं ब्लूटूथ ऑन कर लेती हूँ।
Disconnected.
तो आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे ना आपको शो करने लग जाएगा। अगर नहीं शो कर रहा है तो आप इसको बाहर निकाल लेंगे तो ये डिस्कवर मोड में आ जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे आपका ubon airshark 4.0 आपको देखने को मिल जाएगा। और अगर यहाँ पे डिवाइस शो नहीं कर रहा है तो आप ये जो बटन है इसको थ्री सेकेंड प्रेस करके रखेंगे तो शो होने लग जाएगा, ठीक है। अभी आपको इस पर कनेक्ट क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं इन यूज़ 80% बैटरी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी।
Connected.
और यहाँ सेटिंग पे क्लिक करेंगे, मतलब ऑडियो और फ़ोन कॉल के लिए आप इसको इनेबल रखेंगे, अदरवाइज़ आपका फ़ोन कॉल पे और म्यूज़िक पे काम नहीं करेगा ये, ठीक है। और यहाँ पे आप इसको रीनेम कर सकते हैं पेन के ऑप्शन पे जाके, यहाँ पे कट करके आप कोई और नाम लिख सकते हैं और यहाँ पे सेट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है।
Disconnected.
अब फ़िलहाल के लिए मैं कैंसिल कर देती हूँ और बैक कर देंगे।
Connected.
तो इसमें हम म्यूज़िक प्ले करके देखते हैं।
Disconnected.
तो ये आवाज़ ना मेरे दूसरे स्पीकर से आ रही है जो कि ब्लूटूथ स्पीकर है, तो वो इसकी आवाज़ नहीं है। और इसको आप निकाल के अपने कान में लगा लेंगे और ये मैं दूसरे कान में लगा लेती हूँ। स्टार्टिंग में आपको ना ये म्यूज़िक का एक ऐड देखने को मिलता है, ubon का ही, ये स्पीकर में ही इनबिल्ड होता है। जैसे आप कान में लगाएंगे तो हो सकता है डबल आवाज़ आए आपको। उसके बाद आपका जो म्यूज़िक है वो क्लियरली सुनाई देगा आपको। और यहाँ पे देख सकते हैं जो ब्लूटूथ का ये जो चार्ज है ये भी आपको शो करेगा जो आपका ब्लूटूथ डिवाइस है। और अगर आप राइट वाले को एक बार क्लिक करते हैं तो आप कॉल पिक कर सकते हैं। और लेफ्ट वाले एयरबड को अगर आप तीन बार प्रेस करते हैं तो आपका लास्ट सॉन्ग बजता है, और अगर दो बार प्रेस करते हैं तो आपका जो म्यूज़िक है वो फॉरवर्ड हो जाता है, यानी कि नेक्स्ट सॉन्ग बजता है। तो मैं कान में लगा के ना एक बार आपको बैकवर्ड फॉरवर्ड करके दिखाती हूँ। देख सकते हैं गाना आपका फॉरवर्ड हो गया है, फिर से किया मैंने, फिर से फॉरवर्ड हो गया है।
तो फॉरवर्ड करने के लिए आपको इसको तीन बार दबाना है और बैकवर्ड करने के लिए दो बार। और बाहर निकालने पे रेड और ब्लू कलर की लाइट जलती है तो ये डिस्कवर मोड में होता है। बाकी इसमें रहेगा तो ये चार्ज होता रहेगा और यहाँ पे ब्लू कलर की लाइट आपको देखने को मिलेगी अगर ये चार्ज रहेगी। और बाकी चार्जिंग इसका कहाँ से देखना है वो तो मैंने आपको बताई दिया, ब्लूटूथ के वहाँ से देख लेना आप सेटिंग में से जाके। और ये रेड कलर का होना हो जाएगा तो यानी कि चार्ज ख़त्म होने वाला है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी इसकी फुल डिटेल की वीडियो चाहिए कि इसका बैटरी बैकअप कितना है और बाकी प्राइस वगैरह, तो इसकी आप वीडियो अलग से देख लीजिएगा। Unboxing एंड review बता रखा है मैंने पूरे earbuds के बारे में, ठीक है। चलिए गाइस, मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।